हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Realme C25s के लॉक स्क्रीन सेटअप के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। So guys, lock screen setup के बारे में बात करें तो फिंगरप्रिंट सेट करना है आप लोग को, फेस लॉक सेट करना है। तो सबसे पहले सेटिंग ओपन करिए और हमें यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा fingerprint and face and password का, इस पर क्लिक कर देना आप लोग को, ठीक है ना। आ, सबसे पहले लॉक स्क्रीन में आप लोग पासवर्ड वगैरह सेट कर देना, आप लोग को पासकोड सेट कर लेना। जो भी पासकोड आप लोग सेट करते कृपया उसको नोट करके रख लेना, क्योंकि अगर आप लोग भूलते तो आप लोग को प्रॉब्लम हो सकती है। हाँ, फेस लॉक फिंगरप्रिंट लॉक तो हम ऐड करेंगे ही करेंगे, बट कभी कभार क्या होता है कि जब हम अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करते हैं तो हमें फेस लॉक फिंगरप्रिंट लॉक की रिक्वायरमेंट नहीं रहती, आप लोगों को पासकोड ही डालना पड़ता है। तो ये आप लोग ध्यानपूर्वक देख लेना है और जो भी आप लोग रिकवरी के लिए नाम वगैरह भी डालते हैं उसको भी ध्यानपूर्वक देख लेना है, ठीक है ना। उसके बाद फिंगरप्रिंट पे क्लिक करिए, पासकोड डाल लेना है आप लोग को अपना। उसके बाद एड फिंगरप्रिंट पे क्लिक करके आप लोग को अपना फिंगरप्रिंट ऐड कर देना है। और जैसे आप लोग अपना फिंगरप्रिंट ऐड करेंगे यहाँ पे आ जाता है वो यूज़ फिंगरप्रिंट मोड पे क्लिक करना है। उसके बाद इसको आप लोग को स्क्रीन अनलॉक में यूज़ करना है, तो आप लोग सिंपली यहाँ पे टिक कर देना, ठीक है ना। इस टाइप से आप लोग फिंगरप्रिंट लॉक सेट कर दिया। सेकंड ऑप्शन है फेस का, इस पर क्लिक करिए, इस पर भी पासकोड डालिए आप लोग अपना, फेस इनरोल कीजिए। उसके बाद यूज़ फेस फॉर पे क्लिक करके स्क्रीन अनलॉक आप लोगों को सिंपली ऑन कर देना, ठीक है ना। तो इस टाइप का सेटअप रहता है, ज़्यादा बड़ा सेटअप नहीं रहता, आप लोग काफ़ी आसान तरीके से ये सब सेटअप कर पाएंगे। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.